नमस्कार विद्धिरति मित्रान्नों आज या ठीकाने आपन इंडक्शन मोटर जी आहे थ्रीफेज इंडक्शन मोटर या थ्रीफेज इंडक्शन मोटर चाप स्पीड कशा पद्धिने आपन नियंद्रित कराईचा मैंजे स्पीड कंट्रोल कसा कराईचा त्या बद्दल्ची माहिती आज आपन या वीडियो मदे गेना रहो जरा तर्मक बगुया थ्रीफेज इंडक्शन मोटर चा स्पीड कसा कंट्रोल कराईचा थ्रीफेज इंडक्शन मोटर चाहे त्या मोटर चा जो वेग आए त्या वेगा चा जी नियंद्रान हाए मैंजे स्पीड कंट्रोल आए है डिसी मोटर चा स्पीड कंट्रोल सरक शूपन अस्तो जी थ्रीफेज इंडक्शन मोटर चाहे त्या मोटर चातो स्पीड आए हाँ स्पीड त्या ठिकानी आसलेला सप्लाई फ्रिक्वेंसी चा सम्मा प्रमानात अस्तो आणि त्या ठिकानी जी पोल आए त्या पोल चा वेश्त प्रमानात अस्तो त्रिपेज इन्रेक्षन मोटर चाजो स्पीड आहे तो स्पीड नियंदरन करने चा एकुण दोन पद्धत आहे पहली आहे स्टेटर साइड स्पीड नियंदरन पद्धत आनी दुसरी आहे रोटर साइड स्पीड नियंदरन पद्धत आता स्टेटर साइड वारे स्पीड नियंत्रन करने ची पद्धत आहे ती एकुण तीन पद्धत इन वारे स्टेटर साइड चा जो स्पीड आहे तो कंट्रोल करता है तो पहला आहे दिले लिया वोल्टेज मदे बदल करून आपने इन्नक्शन मोटरला जो वोल्टेज जो तो त्या वोल्टेज मदे बदल करून नंतर त्या ठीकाने असलिया फ्रिक्वेंसी मदे बदल करून त्या जबर बर दो स्टेटर है त्या स्टेटर मदे असलिया जी पोल्ची संक्या है त्या पोल्ची संक्य मदे बदल करून या stator side speed नियंद्रन या 3-phase induction motor चाप देला करता है तो दुसरी जी पद्धत आहे ति मंजे rotor side speed नियंद्रन पद्धत आहे ती तीन प्रकार आप देला करता है ते पहले आहे rotor reverse state control द्वारे दुसरी case code operation पद्धती द्वारे आणि जी तिसरी आहे ति मंजे rotor circuit मध्धे या तीन प्रकारे आप देला rotor side speed नियंद्रन करता है तो आपन या टिकानी बगिदला ध्रिपेज induction motor चाप दो स्पीड आहे तो आप देला stator side आणि rotor side अश्या दोन मुख्य पद्धती द्वारे speed कंट्रोल करता है तो पुरी स्लाइडला बगुया आपन stator side speed कंट्रोल पद्धत आथा आपन बगुया कि stator side speed कंट्रोल पद्धती मदली जो पहला प्रकार आहे तो वंजे तिया टिकानी दिलेला voltage मद्धे बदल करूं हीजी पद्धताए ही फार सूपी आणि स्वस्तास्ते परंतु सध्यमात्र इचावापर फार कोचित खेला तातो करण या टिकानी speed मद्धे जर आपदला कमी प्रकाचे जेंडेस कराईचा सील त्या जाठी या टिकानी मोठ्या प्रमनात वोल्टेज मदे बदल करावा ला आणि या टिकानी मोठ्या प्रमनात सप्लाई वोल्टेज मदे बदल दर केला तर मोठ्या प्रमनात फ्लक्स डेंसिटी मदे बदल होतो आणि त्या मोठ्या मोठ्या प्रमनात वोल्टेज मदे बदल करावा लागतो आणि मोठ्या प्रमनात वोल्टेज मदे बदल केला पुर्चे जी प्रिक्वेंसी मधे बदल करूं इंडक्शन मोटर मधिल जी रोटेटिंग मैगनेटिक फिल्ड आहे पुर्चे जी प्रिक्वेंसी मधे बदल केला तर सिंक्रोनस स्पीड मधे देखिल बदल होतो और रणिंग स्पीड मधे देखिल यह आटिकानी बदल होतो स्प्रिक्वेंसी मधे देखिल आपन बदल केला तर सिंक्रोनस स्पीड मधे बदल होतो और रणिंग स्पीड मधे देखिल यह आटिकानी बदल होतो मनुन ही जी पद्धता है फार मोठ्या प्रावना उपयवत आनली जाते ही जी पद्धता है फक्त इंडक्षन मोटर जनरेटर सप्लाई पासन फिरोली जातता सेल तर उपयवत धरते कारण करण प्रावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् आपन स्पीड कांट्रोल कराईचा तर सिंक्रोन स्पीड आणि रैणिंग स्पीड इस्टेटर चाप जे पूल है त्या पूल मदे बदल करून आप दला याडिक आणि नियंत्रित करता है यह साधरां पने स्क्विरल केज इन्डेक्शन मोटर या मोटर मदे वापली जाते ज पुन्ते ही स्टेटर चा पोल चा संखेला मैच होतात। स्टेटर पोल मदे बदल करने साथी दोन के मां जासता स्वत अंत्र स्टेटर वाइंडिंग ही विगविगळे संखेचे पोल त्यास पराणी स्लोट मदे निर्मान के लिए जातात। सिंख्रोन स्पिड आणि रणिंग स्पिड ही स्टेटर चा पोल चा संखेला मैच होता। स्टेटर पोल मदे बदल करने साथी दोन के मां जास्त स्वत हंत्र स्टेटर वाइंडिंग करोन्विगविगख है संखेची पोल त्याई स्लोट मदे आपन निर्मान करतों। ज़र एक स्टेट रहा दून थ्रिपेज वाइंडिंग साथी बाउंड के लिला असेल एक वाइंडिंग ही चार पोल साथी तर दुसरी ही सहा पोल साथी असेल तर यावी सप्लाइ प्रिक्वेंशी ज़र 15 फ्रिक्वेंश तर आपन बहुशक्तो फॉर पोल वाइंडिंग कनेक्शन साथी जो सिंक्रोन स्पीड है तेच्छो सुद्रभगो अपन नस मैंजी सिंक्रोन स्पीड वरवर 21 गुणिले 15 बागिले चार पोल वरवर यादि गनी 15 अरिपियम स्पीड मेल साथी जो फॉर पोल वाइंडिंग कनेक्शन साथी जो सिंक्रोन स्पीड वर यादि गनी 15 अरिपियम यापद दतने जी मोटर है त्या मोटर सा स्पीड मेल यापद दतने आपन स्टेटर साइड जी स्पीड आहे ती कंट्रोल करू शक्तो अता पन बहुए ले-टोर सायड वारे-श्पीड कहंट्रल कोंधे पद्धती नहीं उतो पहले जिपद्धत आहे ती माझे रोटोर रियुँट्ट युँट्ट्र वारे जए DC शन्ट मोटर आहे त्या शन्टमोरलमधिल आरमेचर रेवस्टेट कंट्रोल जी पद्धता है त्या पद्धती प्रमाने ही रोटर रेवस्टेट कंट्रोल पद्धता है स्क्विरल केज इंडक्षन मोटर चा रोटर ला बाहरून रेजिस्टन दोणने शक्क्य नस्त तेचा मुए ही जी पद्धत आहे ही फक्त स्लिपरिंग इंडक्षन मोटर या मोटर साथीच वापर लिजाते स्क्विरल केज इंडक्षन मोटर चा रोटर ला बाहरून रेजिस्टन जोड़ू शक्त नाही तेचा मुए फक्त जी स्लिपरिंग इंडक्षन मोटर है या मोटर साथीच वापर लिजाते पुर्ची पकवापन केज कोड ऑपरेशन पद्धती द्वारे इजी स्पीड कंट्रोल पद्धता है या पद्धती मदे दोन मोटरी एका शाप्टोर बसो लिले आसताथ दोन मोटरी एका शाप्टोर बसो लिले आसताथ मुणुन त्या दोन ही मोटरी सारक्य स्पीड ने फिलताथ एक मोटर एसी थ्रीपेस सप्लायला जो लिले आसते तर दुसरी ही पहला मोटर मदे निर्मान होना रहा एमफ स्लिप्रिंग द्वारी दिले दाते इजी दुसरी मोटर आहिता दुसरी मोटर ला पहला मोटर द्वारे दो स्लिप्रिंग द्वारे दो निर्मान होना रहा एम सब्लाई है दूसरे मोटर ला दिला जातो आपने या ठीकने आकुरती बगुशक्तु या मदे मोटर ए ही मेन मोटर मुणंद आखुली आए आने मोटर बी ही अक्जेलरी मोटर मुणंद आठीकानी वापर लेलिया है आनी तेजा स्लिपरिंग वर्ती वेरिबल रेजिस्टन टाक लेले आपन बगुशक्तो केसकोड आउपरेशन पद्धत येजी केसकोड आउपरेशन पद्धत है येजी स्पीड कंट्रोल पद्धत है या पद्धती मादें दोन मोटर एकाश शाप्ट वर्त जो लेले आशता आने महनुन त्या दोन ही जा मोटर है तेज सारके स्पीड ने फड़ता एक जी मोटर है ती एसी त्रीपेश अपरेशन पद्धत आउपरेशन पद्धत आशते रोटर साइड स्पीड नेंद्रनाची पुर्ची जी पद्धत आए कि मांजे रोटर सरकेड मदे EMF इंजेक्टिंग वारे स्पीड कंट्रोल परेशा हीची पद्धत आए या पद्धत आए मदे इंडक्शन मोटर ताज स्पीड आए तो इस्पीड कंट्रोल है रोटर सरकेड मदे वल्टेज इंजेक्ट करून केले जाता या ठिकानी वल्टेज इंजेक्टिंग प्रिक्वेंसी ही स्लिप प्रिक्वेंसी यहोडिच आसावी परन्तु जया टिकाणी कोंत्याही फेजला इंजेक्टेड EMF सा अड़ द़ा नस्तो जर आपण अपोजिटेड फेजला इंजेक्ट EMF केला तर rotor resistant याड़ी कानी वारतो अनि जर inject EMF इन抵ैज rotor ला EMF जला तर rotor resistant याड़ी कानी कमी होतो मनुन फेज़चा इंजेक्टेड EMF मदे बदल करूँ या टिकन आप या पिला स्पीड कंट्रोल करता है तो या पद्धधी मदे जी स्पीड कंट्रोल आहे ते रोटर सरक्टीट मदे आपन वोल्टेज इंजेक्ट करूँन के लिए जातो या टिकांचे चीजी वोल्टेज इंजेक्टिंग फ्रिक्वेंसी आहे ती स्लिप फ्रिक्वेंसी इवड़ीज आप दला हव्यासते पन जा टिकानी कोंटे ही फेजला इंजेक्टर फ्रिक्वेंसट करता है तो या टिकाने करता है ते स्पीड आहे ती नौर्मल प्रिक्षा कमी देखिल या टिकानी करताहे ते आज या डिकाने आपन त्रिपेज इन्डक्षन मोटर तातो स्पीड आहे तो स्पीड कुणकुण ने पत्धतिने इन्द्रित करता है तो त्या बंदल ची महिती गेतली धन्यवाद जा लो धर ट्थिड़ोस हो चेजु आहे तो मिइनस पतक्तझ करता है उन्यवाद और भी उन्यवाद ग तो झाल झाल